नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल Real Times India में। आप देख रहे हैं Real Times India के स्पेशल शो अड्डा विद नेता, जहां आज हमारे साथ मौजूद हैं टीएमसी के उनतीस नंबर वार्ड का पूर्व पार्षद और जुझारू नेता श्री शैलेश राय जी। इनसे हम काफ़ी सारी बातें कहेंगे सैफरन मामले और hijab से, hijab वर्सेस सैफरन मामले में, और कितने दिन हो गए टीएमसी की सरकार बनाई हुई पश्चिम बंगाल में, क्या कार्य हुए उसको लेकर। फिर इनसे बात करेंगे कि आने वाले चुनाव में किस प्रकार क्या किया जाए, क्या रणनीति अप्लाई की हावड़ा नगर निगम का चुनाव जीत पाए, काफ़ी सारी बातें करेंगे। तो आइए हम बात करते हैं सीधे सीधे सी शैलेश राय जी से। नमस्कार सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल Real Times India में। सर, पश्चिम बंगाल में सर अभी नगर निगम का चुनाव जारी है, तो इसी में सर नगर निगम के चुनाव में सर पश्चिम बंगाल के विरोधियों का कहना है कि यहाँ पर काफ़ी हिंसात्मक घटनाएं हो रही है, कलकत्ता नगर निगम में हुई, चंदन नगर नगर निगम में हुई, तो क्या इसी प्रकार हावड़ा नगर निगम भी हुई, इस प्रकार की चिंता उन्हें जत, उन्होंने जताई है। तो आपको क्या लगता है सर, क्या उनकी बातें सही हैं?
इसी प्रकार हावड़ा में होगी जो आपने कहा, तो किस प्रकार, कहाँ क्या हुआ आप बताएं। वोट मिलता है काम पर, वोट मिलता है आप अपने पब्लिक के साथ, अपने इलाके के लोगों के साथ कितना मिलजुल कर रहते हैं। वोट मिलता है अपने इलाके के लिए आप कितना सोचते हैं, करते हैं। वोट मिलता है कॉरपोरेशन चुनाव में आप इलाके को कितना डेवलप करके रखते हैं, सड़कों का निर्माण हो, स्ट्रीट लाइट्स हो, पेयजल की व्यवस्था हो, नालियों की सफाई हो, लोगों के सुख दुख में खड़े रहना, लोगों को अपनापन देना, इस पर वोट मिलता है। आप अचानक चुनाव के एक महीना पहले आएंगे और पैसा चारों तरफ बांटेंगे और सोचेंगे वोट मिल जाए, तो ऐसे थोड़ी ना वोट मिलता है। हमारे तृणमूल के सैनिक, एक एक सैनिक, कोई भी उम्मीदवार हो जाए, इतना सक्रिय रहता है पूरे साल कि वो सिर्फ और सिर्फ उसके उसकी जिम्मेवारी रहती है कि मैं देखता रहूं कि कहीं मेरे इलाके में किसी को कोई तकलीफ तो नहीं। और विरोधी कौन है? विरोधी चुनाव के समय जो निकल कर आते हैं बरसाती मेढक की तरह, वो है विरोधी। हम लोग मानते ही नहीं है कि विरोधी कोई है, क्योंकि ये लोग सिर्फ, आप देखेंगे तीन सौ पैंसठ दिन में आप देख लेंगे तीस दिन ये लोग सिर्फ राजनीति, वो भी पांच साल की बात मैं कर रहा हूं। तो ऐसे लोगों को लोग वोट कैसे दे देंगे? और चुनाव का जब परिणाम आता है तो आप कहते हैं छाप लिया, हिंसा कर लिया, लूट लिया। ये तो सामान्य एकदम छोटी एक बात हो गई है कि जब हम कुछ नहीं सकते हैं तो कहते हैं कि लूट लिया।
नगर निगम चुनाव में चंदन नगर में आपकी टीम ने भी काफ़ी, पार्टी ने काफ़ी जीत हासिल की, कलकत्ता भी जीत हासिल की। क्या इसी प्रकार आगे जो उत्तर हावड़ा या हावड़ा है, जो नगर निगम चुनाव है, इसमें भी जीत हासिल करेगी?
आप एक बात बताएं, 2018 दिसंबर में कॉरपोरेशन का बोर्ड की मियाद शेष हुई थी 10 दिसंबर को। उसके बाद से कोई काउंसिलर नहीं है हावड़ा म्युनिसिपल कॉरपोरेशन में। लेकिन एकदम ईमानदारी से आप देख लीजिए, मेरे जितने भी विधायक हैं, मैं मध्य हावड़ा में हूं, यहां से अरूप राय जी विधायक हैं, नियमित अपने कार्यालय में बैठते हैं और इलाके के लोगों का जितना भी काउंसिलर के कार्यालय में साइन किया जाता था डॉक्यूमेंट्सों को, वो बैठ के करते हैं। जितनी भी गवर्नमेंट की योजनाएँ हैं, एक्स काउंसिलरों के माध्यमों से इलाके में पहुंचाई जाती है। इलाके का डेवलपमेंट को लेकर के पाढ़ा समाधान कैंप लगा सात से पंद्रह अभी फरवरी में। अब मैं आपको दावे से कहता हूँ, जो लोग सिर्फ और सिर्फ चिल्लाते हैं कि यहाँ ये रास्ता खराब है, यहाँ ये, पाढ़ा समाधान ममता बनर्जी का एक ऐसा प्रकल्प था जिसमें आम आदमी अपने घर के बगल में अगर रास्ता टूटा है तो वो चिट्ठी लिख के बोरों में जमा कर दे, उसका इंस्पेक्शन होता था, रास्ते का निर्माण होता था। एक भी एक भी दूसरी राजनीतिक दल का कोई भी नेता ऐसा काम नहीं किया। हमारे जितने भी तृणमूल के सैनिक हैं, कोरोना काल हो, पहली लहर हो, दूसरी लहर हो, तीसरी लहर हो, लॉकडाउन का पीरियड हो, सब लोगों के घर जा जाके खबर लेते थे। खबर मिलती थी कि किसी के घर में कोविड है तो हम लोग अपनी जान बचाने में व्यस्त नहीं रहते थे, हम लोग उस कोरोना पेशेंट के घर जाते थे और उनका हौसला बढ़ाते थे। और कई जगह तो ऐसा भी हुआ है कि जहां पर कोरोना पेशेंट आतंकित है और उसका मनोबल गिरा हुआ है, वहां हम लोग अपनी मोबाइल से मंत्री अरूप राय जी से बात भी कराते थे, प्रमाण के साथ हम लोग बात करते। रात दो बजे ढाई बजे हम लोगों ने एम्बुलेंस भेज भेज के उस व्यक्ति को कोविड हॉस्पिटल में एडमिट कराया है और वो व्यक्ति सही सलामत आज इलाज करा के घर में आके है। तो वोट वो आपको दे देगा या जो उसके सुख दुख का साथी है उसको वोट देगा?
और सर बच्चों की सुरक्षा के लिए कोई व्यवस्था नहीं की गई है। इसको लेकर सर काफ़ी सारी बातें भी उठी है, काफ़ी सारे बच्चों और गार्जियंस ने भी पूछा है, इसको लेकर आप क्या बोलेंगे सर?
तो पहले दोष देंगे उस उस इलाके के पूर्व पार्षद जो भी हों, पहले तो वो दोषी है, क्योंकि स्कूल उनके वार्ड में है और अगर वो वास्तव में वहां से चुनाव एक समय जीते हुए हैं या उनके परिवार के लोग जीते हैं तो उनकी जिम्मेवारी बन रही थी कि स्कूल में जाकर उस स्कूल के हेडमास्टर से बात या हेडमिस्ट्रेस से बात करके, उस अंचल में काफी गैरेज पड़े हुए हैं, बड़े-बड़े गैरेज हैं, किसी एक गैरेज वाले से बोल करके डेली दो घंटा गैरेज नहीं खुलवा सकते थे? क्या वो एक भी चिट्ठी थाने को दिए कि यहाँ पर नमक गोला घाट में हम चाहते हैं कि जनता आदर्श विद्यालय के फाइव टू सेवन के बच्चों का पाठशाला चले, आ, खुले में जो खुले आकाश के नीचे पाठशाला चलाया जाए, क्या उन लोगों ने प्रयास किया? क्या उन लोगों ने मेरे विधायक गौतम चौधरी से संपर्क किया? क्या उन लोगों ने गोलाबाड़ी थाने से संपर्क किया? सिर्फ लोग एक चीज सीख गए हैं, बस मैं ये करना चाह रहा था, ये वहाँ पर प्रॉब्लम था। अरे प्रॉब्लम जीवन भर रहेगा, लेकिन उस प्रॉब्लम से हमें जूझना होगा, एक रास्ता बनाना होगा और पॉजिटिव रिज़ल्ट लाना होगा। हम बस एक दोष देते रहे, वहाँ असामाजिक तत्व रहते हैं, वहाँ असामाजिक क्रियाकलाप होती है, वहाँ पर सुरक्षित जगह नहीं है। मैं कहता हूँ आपको कि सुरक्षित जगह नहीं है, अगर वहाँ मैं पचास बच्चों को लेकर के और दस टीचर वहाँ बैठ जाएँगे तो क्या असामाजिक तत्व वहाँ आएँगे? गार्जियनों का विश्वास जीतना टीचरों की जिम्मेवारी थी और वहाँ का के जो एक्स काउंसिलर है उनकी जिम्मेवारी थी। ऐसा बहुत जगह है, बहुत कुछ हो सकता है, लेकिन क्या सिर्फ़ चुनाव लड़ करके हम काउंसिलर बन जाएँ, उसके बाद जब मेरी बोर्ड का, मेरा पीरियड खत्म हो जाए, टर्म खत्म हो जाए, मैं इलाके को कह दूँ मेरा क्या है, मैं काउंसिलर नहीं, ये कोई बात हुई?
अभी नया कर्नाटक में मा, मा, मामला आ रहा है hijab वर्सेस सेफ्रॉन, इसको लेकर आप क्या कहना चाहेंगे?
ये देखिए, ये क्या है, ये बेतुका इश्यू है। वर्सेस क्यों रहेगा? उनको उनका धर्म मुबारक, मुझे मेरा धर्म मुबारक, सिंपल सी बात यही है। मैं जो वो हूँ वो हूँ, मैं सेफ्रॉन पहनूँगा तो ही हिंदू होऊँगा, मैं हिजाब ये करूँगा तो ही वो, ये सब बेवकूफी की बातें हैं। जिसके धर्म में जो है वो अपना करे। इसमें मुझे लगता है कि आम लोगों को भी इंटरेस्ट नहीं लेना चाहिए, पॉलिटिशियंस को भी इंटरेस्ट नहीं लेना चाहिए, क्योंकि धर्म जिसका होता है वो गैर धर्म, अपने धर्म से ज्यादा गैर धर्म का सम्मान करता है, और जो हो रहा है गलत हो रहा है। धर्म मजहब को राजनीति के लिए इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, भाईचारा इससे खतरे में पड़ता है। कि सरकार आपके साथ है, सरकार गैर राज्यों, जो दूसरे राज्यों में होता है, मंत्री जी जाते हैं, पानी जमा है, बाढ़ आया, हाथ हिलाए, मिले चल दिए, वो मिल के चल देने वालों में से नहीं था, वो वहीं बैठ जाने वालों। आपके घर में पानी है तो चलिए मैं भी अभी निकाल नहीं पा रहा हूँ, समस्या है, काम करने में समय लगेगा। तो लोगों को लग रहा था कि ये बस दिखावा के लिए आया है, तो उसमें किसी ने कहा था कि बस एटाई तो होलो, वोट नीलन चले गलो, उसी पर वो बैठा था वहां कि नहीं बाबू मैं उनमें से नहीं हूं, मैं वोट लेकर चले जाने वालों में से नहीं हूं, मैं आपके साथ रहने वालों में से हूं। लेकिन मीडिया ने इसे दूसरे तरीके से दिखा दिया। गौतम चौधरी ईमानदारी से सरकार का एक पार्ट है और उसने सरकार के लिए, सरकार की बातों को रखने के लिए वहां बैठा। बंगाल में आम लोगों को बिना किसी शर्त स्वास्थ्य साथी कार्ड मिल रहा है, जिसमें पांच लाख तक का परिवार का आपका बाकायदे मेडिक्लेम की फैसिलिटी दी जाती है। ये सब कभी नहीं था। ये सिर्फ और सिर्फ ममता बनर्जी ने ये सब लाया और ममता बनर्जी की सरकार में हर विधायक, हर काउंसिलर सक्रिय होकर लोगों को हर योजना का लाभ दिलाने में लगे हुए।
तो काम हमारा तो बस ये डेढ़ दो महीना जब चुनाव था तब बंद था, बाकी तो बम बम एकदम है। काम के मामले में हम लोग कहीं पीछे नहीं है। चुनाव थोड़ा लेट हुआ, उसमें भी कोई प्रॉब्लम, कई प्रॉब्लम थे, इसमें राज्य सरकार की कोई गलती नहीं, कोई कहीं भी कमी नहीं। और ममता बनर्जी जिस तरह से परिश्रम करती हैं, मेरे मध्य हावड़ा के विधायक अरूप राय जिस तरह से परिश्रम करते हैं, मैं आपको दावे से कहता हूँ कि देश को अगर दिशा दे सकते हैं तो यही लोग दे सकते हैं, बिना किसी जाति धर्म का भेदभाव लिए, बिना अपने पराये का की भावना लिए जिस तरह से ये लोग काम करते हैं, ये भारत में कहीं किसी राज्य में आपको नहीं मिलेगा।
जैसा कि आपने देखा, पब्लिक की हर एक प्रश्नों का, जनता के हर एक सवालों का जवाब इन्होंने बखूबी के तरह से दिया। और आगे भी काफ़ी नेताओं से हम बात करेंगे। अगर आपके अगर कोई सवाल है तो आप कमेंट के जरिए या हमारे सोशल प्लेटफॉर्म पर आकर मैसेज करिए, हमें कर सकते हैं। तब तक के लिए जय हिंद।